Hi guys, good evening. कैसे हैं आप? स्वागत है आप सभी का गेम चेंजर्स में एंड I hope आज का दिन सभी ने एंजॉय किया होगा। जी हाँ, एंजॉय वाला था भी, बेहतरीन था, ज़बरदस्त था और प्रॉफिटेबल था। सो, चर्चा शुरू करने से पहले बिल्कुल बताना चाहूँगा कि ट्यूसडे की बहुत बेहतरीन तैयारी है एंड सब कुछ अगर एक्सपर एक्सपेक्टेड रहा, मतलब one of the best Tuesday जाने वाला है, बेहतरीन ट्यूसडे जाने वाला है, प्रिपरेशन ज़बरदस्त है एंड शेयर करते जाइए गेम चेंजर को सबके साथ एंड टॉप चैनल बनाना है गेम चेंजर्स को टेलीग्राम का टॉप चैनल, ठीक है, और आप लोग ही बना सकते हैं, आप लोगों का सपोर्ट ही बना सकता है। तो बिना रुके बिना सोचे समझे शेयर कीजिए गेम चेंजर्स को और इससे बढ़िया बेहतरीन प्लेटफॉर्म आपको नहीं मिलने वाला कहीं भी, ये बात ट्रू है और लोग ऐसा बोलते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज की क्या प्लानिंग थी हमारी, अनसर्टेन थे हल्के से लेकिन बुलिश थे एंड बहुत अच्छे उसी तरह मार्केट ने परफॉर्म किया। यूपीएल मतलब one of the best best stock आज का रहा, जिसको मैं लिख सकता हूं बड़े बड़े शब्दों में। जी हाँ, बिग हिट आज यूपीएल ने लगाए, बहुत अच्छे से प्रॉफिट बनाया यूपीएल में। आईसीआईसीआई बैंक गेम चेंजिंग, जैसा मैंने कहा था, सारे के सारे टारगेट तीन सौ चौंसठ से ऊपर ट्रेड करता हुआ मुझे दिखाई दिया। And TVS motor non executed रहा क्योंकि 388 के नीचे टीवीएस मोटर ने ट्रेड किया नहीं। एंड बात करेंगे हिंडाल्को की। हिंडाल्को अच्छा एग्जीक्यूशन दिया सेम लेवल से, लेकिन लो बनाया 160 के आसपास कहीं। सो, दो से ढाई पॉइंट्स मिल गए आपको एंड एग्जीक्यूशन के बाद ट्रेड प्रॉफिटेबल ही रही, आपकी लॉस में गई नहीं, तो मतलब बहुत अच्छा स्टॉक रहा हमारे लिए, प्रॉफिटेबल रहा, बहुत अच्छा रहा। और जैसा मैंने कहा था भारती एयरटेल गेम चेंजिंग होगा और गेम चेंज कर दिया पाँच सौ सिक्सटी नाइन के, फाइव सिक्सटी नाइन के ऊपर पाँच सौ चौहत्तर, पाँच सौ सतहत्तर सारे के सारे टारगेट्स लगा के भारती एयरटेल ऊपर की तरफ जाता गया। कंटिन्यूसली अपने टेलीग्राम चैनल पे अपडेट्स कर रहा था सारी की सारी ट्रेड्स और जबरदस्त हिट्स लगाई। पांच ट्रेड्स में से चार ट्रेड्स हिट, एक नॉन एग्जीक्यूटेड, और क्या चाहिए बता दीजिए, और क्या चाहिए। इसके अलावा बात करूंगा प्रीमियम्स की। गेम चेंजर्स प्रीमियम ने कितनी बड़ी बड़ी हिट लगाई। जीबीपी आईएनआर हमारा मतलब ट्रेडमार्क स्टॉक रहता है ऑलवेज, ये डेरिवेटिव रहता है, स्टॉक नहीं कहना चाहूंगा। बेहतरीन तरीके से दो बार ट्रेड किया, जबरदस्त हिट लगाए जीबीपी आईएनआर में। इसके अलावा आज तो एमसीएक्स में बेहतरीन दिन हमारा बना। Silver, natural gas sell side, silver buy side, मतलब वन ऑफ द बिगेस्ट जबरदस्त हिट्स लगाए, बहुत बड़े बड़े हिट्स लगाए। और बिल्कुल ज्वाइन कीजिए game changers premium and consistency की राह पे शामिल हो जाइए गेम चेंजर्स प्रीमियम के साथ में, एक बढ़ती ही ग्रो करती एक फैमिली के साथ में जो कंसिस्टेंट मार्केट में आगे बढ़ रहे हैं, earning as well as learning सब कुछ बहुत तेजी से और पायनियर से एकदम मार्केट में परफॉर्मेंस करते हुए कंसिस्टेंटली आगे बढ़ रहे हैं। तो अगर कंसिस्टेंट रहना है, सीखते रहना है, आगे बढ़ना है तो game changers premium must join, बिल्कुल ज्वाइन कीजिए। चलिए बिना देर किए आगे बढ़ते हैं ट्यूसडे की ट्रेड्स के साथ में। ट्यूसडे के जो सेंटिमेंट्स हैं कुछ मेरे इस तरह से हैं। ग्यारह हजार बाईस के पास क्लोजिंग, जबरदस्त क्लोजिंग, मैन निफ्टी क्लोजिंग बाईस हजार तीन सौ तेईस पॉइंट पचासी के पास में। बैंक कहीं ना कहीं मुझे आज थोड़े से आ, टेंशन में दिखाई दिए। निफ्टी ओपनिंग एक्सपेक्ट कर रहा हूँ दस हज़ार नौ सौ साठ से दस हज़ार ग्यारह हज़ार चालीस के बीच में। बैंक निफ्टी ओपनिंग एक्सपेक्ट कर रहा हूँ बाईस हज़ार दो सौ से बाईस हज़ार चार सौ चालीस के बीच में। मेरे सेंटिमेंट्स हैं बियरिश। जी हाँ, आप कह रहे होंगे अरे ये क्या कह रहे हो, बियरिश सेंटिमेंट्स क्यों हैं, मार्केट तो बुलिश है, लेकिन मेरे सेंटिमेंट्स बियरिश हैं। मैं टेक्निकली जा रहा हूँ, आप लोगों को चार्ट पर दिखाऊँगा कि क्यों मैं मार्केट में बियरिश जाना चाहता हूँ। आ, लेकिन मार्केट अगर बियरिश नहीं रहा, क्योंकि हम सेंटिमेंट्स के साथ में जा रहे हैं, प्लानिंग हमारी इसके अकॉर्डिंग है, लेकिन अगर मार्केट बुलिश नोट पे ट्रेड करता रहा तो उसी तरफ से पिक करेंगे और उधर की तरफ हिट्स लगाएँगे। टेंशन किसी बात की नहीं है, गेम चेंजर्स के साथ जुड़े रहिए बस। गेम चेंजर्स टी टाइप करके टेलीग्राम पे बेहतरीन बेहतरीन खबरें, बेहतरीन बेहतरीन चार्ट सेटअप आपके लिए आते रहेंगे मेरे चैनल पे। आप रिव्यू कर सकते हैं, सीख सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं। तो चलिए एक बार रिव्यू कर लेते हैं निफ्टी को पहले, उसके बाद चलेंगे अपनी ट्रेड्स की तरफ में। पंद्रह मिनट के फ्रेम पे अगर निफ्टी को देखा जाए, जी हाँ, मैं सारे फ्रेम्स के साथ में देखना चाहूँगा। मैं सेम वही कंडीशन जो पहले अप्लाई हुई थी, एकदम ट्रेंड लाइन के पास टॉप्स बनाए हैं। अगेन निफ्टी ने एक हाई पॉप किया है ग्यारह हज़ार सत्रह के पास में, तो जिसको ब्रीच करके आगे की तरफ जा पाना कहीं ना कहीं टफ होगा। एंड हाई पॉप करने के बाद में जो लो पॉप हुए हैं हमारे ऑलमोस्ट सेम डायरेक्शन में हुए। तो सेम की अगर मैं बात करूँ तो हमारा एक जो एक्सट्रीम लो है वो आठ हजार दस हजार आठ सौ के पास है, तो कहीं ना कहीं माना जा सकता है अगर मार्केट में गिरावट आई ग्यारह हजार साठ के ऊपर माना जा सकता है कि शायद कहीं ना कहीं बुलिश मोमेंटम देखे जा सकते हैं अगर इसको मेंटेन किया, अदरवाइज गिरावट आई ग्यारह हजार आठ सौ तक के लेवल देखे जा सकते हैं। सेम कहानी थर्टी मिनट्स के फ्रेम में सेम हाई टॉप हाई पॉप्स करने के बाद में नीचे की तरफ हल्का सा रिजेक्शन क्लोजिंग के पॉइंट टाइम पे मार्केट में आपको देखने के लिए मिला है। आप देख सकते हैं एक माइनस सा हैंगिंग मैन आप देख सकते हैं एंड एकदम ट्रेंड लाइन के ऊपर बैठे हुए हम दिखाई दे रहे हैं। अभी बात करते हैं बड़े फ्रेम्स की। चार घंटे के फ्रेम्स को मैं रिव्यू करना चाहता हूँ। एंड अभी तक राइजिंग वेज के जो खौफ है या फिर पैटर्न है या फिर जो माया जाल है उससे बाहर निकले नहीं, अभी उसी के अंदर है। हाई नोट जरूर बनाए लेकिन अभी उसके अंदर ही रह गए हैं। तो फोर आवर्स के फ्रेम को अगर मैं रिव्यू करूँ, एक अच्छे से गैप अप के बाद में कहीं ना कहीं कंफ्यूजन वाला दो जी, लेकिन उसके बाद से फिर क्लोजिंग के टाइम पे बुलिशनेस या फिर फोर घंटे चार घंटे के फ्रेम में बुलिश या फिर बोल सकते हैं बुल्स या बाय आपको हावी होते हुए मार्केट में दिखाई दिए। अभी बात करूँगा वन डे के फ्रेम की। वन डे के फ्रेम में मतलब 200 एमए के पास क्लियर ब्रेकआउट, उसके बाद एकदम से अपसाइड, जी हाँ अपसाइड के साथ में मतलब बुल्स कह रहे हैं कि अभी हम जिंदा हैं, अभी हम ही गेम में रहेंगे। क्लियर आप देख सकते हैं यहाँ पे बुल्स का दबदबा मार्केट में है, नो डाउट दबदबा है। फिर आप कहना चाहेंगे कि मैं फिर बियरिश क्यों जा रहा हूं, मैं बियरिश इसलिए जाना चाह रहा हूं हल्का सा क्योंकि मैं trend repeat itself, history repeat itself, जब भी ट्रेंड लाइन को टच किया मोस्ट ऑफ द टाइम हमने बेरिश नोट को पिक किया है, मोस्ट ऑफ द टाइम हमने बेरिश नोट को पिक किया है और अगेन एंड अगेन ऐसा हमने किया है। आप जैसा देख सकते हैं कि मेरी कोन जो है वो श्रिंक होती जा रही है, छोटी होती जा रही है, तो मूवमेंट्स में अभी टफ होते जा रहे हैं। अभी अगेन हमने ट्रेंड लाइन को टच किया तो मोस्ट पॉसिबली अगर हम नीचे की साइड आते हैं या फिर एक हल्के से गैप डाउन के साथ में ओपन होते हैं और वो गैप डाउन 200 एमए लाइन के पास मेंटेन करते हैं, अब आपको देखने के लिए मिलेगा एक इवनिंग स्टार पैटर्न कहीं ना कहीं बन सकता है। तो अगर पैटर्न बनेगा वो सब एज्यूम्पशन है, आगे की तरफ क्या होना है वो कहा नहीं जा सकता, लेकिन जो अभी टेक्निकली दिखाई दे रहा है उसकी बात करेंगे। अगर पीछे वाले प्रीवियस सेटअप को लेके चले तो कहीं ना कहीं ट्रेंड लाइन के पास से ब्रेकडाउन देखने के लिए आपको मिल सकता है, जैसा मोस्ट ऑफ द टाइम हर, हर बार हुआ है। लेकिन अगर ऐसा नहीं हुआ, ट्रेंड लाइन को ब्रीच करके अपसाइड का पुश किया मार्केट ने, कंटिन्यूसली बने रहे, तब बुल्स पिक करेंगे और बुल्स की तरफ में हिट्स लगाएँगे। तो ये है हमारे सेटअप, इसके साथ में मैं ट्रेड करने जा रहा हूँ। मेरी पहली ट्रेड है जिनमें से उज्जीवन, उज्जीवन को मैं बाय करने जा रहा हूँ। बेहतरीन ब्रेकआउट अपसाइड दिया है 254 के बाद 258, 260 के टारगेट एक्सपेक्ट किए जा सकते हैं। स्टॉप लॉस माइनर था 251 में यूज करूँगा। चलिए रिव्यू कर लेते हैं उज्जीवन को चार्ट पर। कंप्यूटर जी उज्जीवन का चार्ट लगाया जाए 254 के पास 30 मिनट्स के फ्रेम में आप देख सकते हैं कि अच्छा सा बुल नोट पिक करने के बाद हल्का सा प्रॉफिट बुकिंग और माइनर नीचे की तरफ के गिरावट देख सकते हैं आप। लेकिन क्योंकि अगर मार्केट फ्लैट रहा, बुल नोट पे रहा, तब उज्जीवन बहुत बढ़िया हिट लगाएगा। क्यों लगाएगा मैं आपको दिखाना चाहता हूं, क्योंकि क्लोजिंग के टाइम पे गिरने के बाद भी हम एक्सट्रीम सपोर्ट के ऊपर आप हम बने हुए हैं और जब भी इस, इस सपोर्ट को हमने ब्रीच किया है, टिके रहे, बने रहे हैं, उज्जीवन ने दो सौ सड़सठ तक के मूवमेंट्स पिक किए हैं। तो सेम सेम एक्सट्रीम पीवेट के ऊपर अगर हम जाते हैं, एक्सट्रीम पीवेट है मेरा दो सौ चौवन के आसपास में और क्लोजिंग है तीन सौ दो सौ तिरपन के पास में, तो मतलब 253 के आसपास क्लोजिंग है। अगर कंटिन्यूसली डाउन ट्रेंड रहा तो उस लेवल के पास एग्जीक्यूट होगा नहीं, हम जाएँगे नहीं। लेकिन 254 के ऊपर अगर एग्जीक्यूशन हुआ धमाकेदार तरीके से 260 तो लगा के आएँगे ही आएँगे। वन आवर्स के फ्रेम की कहानी देखी जाए, सेम कहानी आप देख सकते हैं। बड़ी अच्छी सी स्थिति में 921 का फ्रेश क्रॉसओवर, एक्सट्रीम पीवेट के ऊपर 50 डब्ल्यू एम ए का वेटेज, सारी चीजें और बड़े अच्छे से आ, मतलब पीवेट एक्सट्रीम पीवेट के ऊपर बने हुए हैं। एक फाइनल पीवेट हमको ब्रीच करना है 254 का, ब्रीच कर पाते हैं, बहुत आराम से लंबे लंबे लगाने के लिए तैयार हैं। वनडे की बात करूँ, बहुत अच्छी गिरावट देखी थी एक्सट्रीम 200 एमए के पास से, उसके बाद नीचे की तरफ आए थे, लेकिन एक्सट्रीम पिवट के पास से पुल बैक करके फिर से ऊपर जाने लगे। और कहानी अगर सेम रही तो 200 एमए को टच करके आपकी बार वापस आएँगे। 200 एमए का सपोर्ट है 270 के पास और हमारे टारगेट से भाई साहब छोटे दो सौ अट्ठावन, दो सौ साठ, ये तो बहुत आराम से मिल जाएँगे हमको जीवन में। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट स्टॉक है कैडिला हेल्थ केयर, सेल करने जा रहा हूँ 372 के नीचे। मेरा फर्स्ट टारगेट 367, सेकंड 365, स्टॉप लॉस माइनस 376 में यूज करने जा रहा हूँ। चलिए रिव्यू कर लेते हैं कैडिला हेल्थ केयर को चार्ट पर। 373 के आसपास कहीं क्लोजिंग है कैडिला की और मेरा सेल एग्जीक्यूशन है तो एक पॉइंट नीचे रख के मैं चल रहा हूँ। क्यों? क्योंकि मैं एक्सट्रीम मसल्स कैंडल को रिव्यू करके चल रहा हूँ। अगर इस कैंडल को ब्रीच करके, क्योंकि ये बुलिश कैंडल है और इसके अगेंस्ट में अगर हम बियरिश आते हैं तो डेफिनेटली मूवमेंट जो है सेम ये वाला होगा। तो अगर टू थ्री सेवेंटी टू के नीचे में आते आते हैं, बड़ी अच्छी गिरावट कैडिला में देखने के लिए मिल सकती है। वॉल्यूम जबरदस्त डेवलप कंटिन्यूअसली हुआ है, आरएसआई ने फ्रेश ब्रेकडाउन दिया है एक्सट्रीम एसएमए को टच करके। एमएसीडी सेल साइड का झुकाव करता हुआ दिखाई दे रहा है। ऑलमोस्ट सारी कंडीशन फेवर में 921 का फ्रेश क्रॉसओवर तीन सौ बहत्तर के नीचे देखने के लिए मिल सकता है। तो तीन सौ बहत्तर के नीचे बड़ी अच्छी गिरावट है, तीन सौ उनहत्तर तक तो आएँगे ही आएँगे। तीन सौ उनहत्तर ब्रिज करते हैं, फर्दर ब्रेकडाउन देखने के लिए मिलेंगे, जो कि कैडिला को तीन सौ सड़सठ, तीन सौ पैंसठ और बड़ी बातें करने की वैसे बात है नहीं, कैडिला के लिए कोई गुड न्यूज भी है मार्केट में, तो मैं इस पे लिखना चाहूंगा कि इसको मैं ट्रेड कॉन्शियसली ट्रेड करना है।
और यूजिंग टीएसएल, टीएसएल को मैं टीएसआर लिख दिया हूँ, फिर से मिटा के इसको टीएसएल लिख देता हूँ। SL on cost, SL on cost strategy के साथ में मैं, अ, कैडिला में ट्रेड करना पड़ेगा मुझे, क्योंकि समटाइम्स कुछ फंडामेंटल्स जो अपसाइड की न्यूज़ेस दिखा सकते हैं, हाउएवर वो न्यूज़ टिकाऊ हो या ना हो ये कहा नहीं जा सकता, लेकिन सर्च कर सकता है, चांसेस कम है, नीचे की तरफ सर्च करने के चांसेस ज़्यादा हैं। तो 372 के नीचे 365 और 358 तक के टारगेट एक्सपेक्ट किए जा सकते हैं, क्योंकि फंडामेंटल्स पे मार्केट, अ, कैडिला ड्राइव हो सकता है, इसलिए गेम चेंजिंग स्टॉक में मैं इसको नहीं डालना चाहता हूँ। नेक्स्ट स्टॉक है मेरे पास बेल, इसको डाल देते हैं गेम चेंजिंग स्टॉक में, गेम चेंजिंग लिस्ट में। अ, 96.40 के नीचे सेल करने जा रहा हूँ, 94, 93, 91 तक के टारगेट देखे जा सकते हैं। अभी कल की बात नहीं करूंगा, लेकिन शायद कहीं ना कहीं गिरावट देखी जा सकती है बेल में, 88 तक भी देखा जा सकता है। जल्दी स्टॉप लॉस माइनर 98 में यूज करूंगा। चलिए रिव्यू कर लेते हैं बेल को चार्ट पर। 96.75 के आसपास क्लोजिंग, एक्सट्रीम, अ, 200 एम सपोर्ट के ऊपर, अ, कोशिश की है क्लोजिंग की, लेकिन कहीं ना कहीं आप ध्यान से देखेंगे तो बियर्स आपको हैवी होते दिखाई दे रहे हैं, तो मतलब हैवी हैं बियर्स तो कहा जा सकता है कि बियर्स मूड में है, बियर्स मूड में है तो 200 एम का सपोर्ट भी बचने वाला नहीं है। तो 96.40 के नीचे अगर हम जाते हैं, एक्सट्रीम सपोर्ट प्रीवियस का हम ऑलरेडी ब्रीच कर चुके हैं, ब्रेक कर चुके हैं, वॉल्यूम जबरदस्त डेवलप किया है, आरएसआई थोड़ा सा श्रिंक हो गया है, आरएसआई को मैं बड़ा करना चाहूंगा सो दैट थोड़ी सी नजर डाली जा सके। आरएसआई पर नजर डालेंगे, फ्रेश ब्रेकडाउन आपको होता हुआ दिखाई दे रहा है। एमएसीडी बहुत फुल फ्लश के साथ में सेल सिग्नल डेवलप करता हुआ दिखाई दे रहा है। और एडीएक्स पे नजर डालिए, बहुत अच्छी स्थिति में, हार्ट लाइन ऊपर है, लेकिन निगेटिव डाइवर्जेंस, अ, पॉजिटिव को पुश करके ऊपर की तरफ जाना शुरू कर दिया, मतलब सारी कंडीशन फेवर में, इसलिए तुरंत मैंने इसको गेम चेंजिंग लिस्ट में डाल दिया है। 94 तक के धमाकेदार टारगेट्स आपको बेल बड़े आराम से दिखा सकता है, क्योंकि बॉटम्स जो है इसके फाइनल बॉटम्स वहीं पे हैं, बहुत आराम से ये टारगेट्स बेल में आपको अचीवेबल होते मुझे दिखाई दे रहे हैं, इसलिए मैंने इसको गेम चेंजिंग लिस्ट में डाला है। एंड लाइव मार्केट की ट्रेडिंग कंटिन्यूअसली कनेक्ट कर सकते हैं आप गेम चेंजर्स के साथ में, गेम चेंजर्स टी टाइप करके आप ज्वाइन कर सकते हैं मेरा बेहतरीन टेलीग्राम चैनल। मैं नहीं कह रहा हूं, जनता ऐसा बोलती है, आप ज्वाइन कीजिए और खुद देख लीजिए। ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं ट्रेडिंग जीरो टाइप करके, दोनों जगह कंटिन्यूअसली बना रहता हूं आप लोगों के साथ में लाइव मार्केट की ड्यूरिंग। और इन ट्रेड्स के अलावा जो भी मुझे लगता है कि मुझे पोस्ट करना चाहिए चार्ट के साथ में, मैं कंटिन्यूअसली प्रोवाइड कराता रहता हूं। आप रिव्यू कर सकते हैं, सीख सकते हैं कि किस तरह से इस चार्ट ने, इस ट्रेड ने इस चार्ट पर मूव किया, तो मैं कंटिन्यूअसली प्रोवाइड कराता रहता हूं, इसलिए बिल्कुल ज्वाइन कीजिए, जबरदस्त चैनल है और बिल्कुल मतलब क्या तारीफ करूं अपनी, आप ज्वाइन कीजिए बस, अपने दोस्तों को भी कराइए। चलिए आगे बढ़ते हैं, जस्ट डायल की बात करेंगे, सेल करने जा रहा हूँ 373 के नीचे। आज बाय साइड में ट्रेड किया था जस्ट डायल को 375 के पास से मैंने बाय सिग्नल लिया था, 378 तक के हाई बनाए, लेकिन क्लोजिंग जो दिया ऑलमोस्ट फ्लैट दिया, तो कहीं ना कहीं बुल्स जो थे मूड में नहीं दिखाई दिए। तो सेम कंडीशन सेल साइड में अप्लाई हो रही है, 373 के नीचे अगर जस्ट डायल जाता है 368, 366 के टारगेट एक्सपेक्ट किए जा सकते हैं, स्टॉप लॉस 378 में यूज करने जा रहा हूं। चलिए कंप्यूटर जी जस्ट डायल का चार्ट लगाया जाए, 373 के आसपास कहीं क्लोजिंग देता हुआ जस्ट डायल मुझे दिखाई दिया है।
तो ये है जस्ट डायल का बेहतरीन चार्ट। पंद्रह मिनट से शुरुआत करना चाहूँगा। एकदम ऑन टॉप ऑन नॉच पे two hundred M as well as आपका देख सकते हैं पीवीएट का सपोर्ट है और दोनों को ब्रीच करके नीचे की तरफ गया है। वॉल्यूम सर्ज हुआ है सेल साइड में ज़्यादा and ADX almost negative divergence trend pick कर चुका है। हार्ट लाइन 11 के पास है, लेकिन अगर अच्छा गैप डाउन रहता है तीन सौ तिहत्तर के आसपास ओपन होता है, हार्ट लाइन ट्रेंड में आ जाएगी। आरएसआई की बात की जाए, एसएमए के नीचे ट्रेड कर रहे हैं, अच्छा सेल सिग्नल देते हुए दिखाई दे रहे हैं। एमएससीडी की बात की जाए, फ्रेश सेल ऑफ देखने के लिए सिग्नल आपको मिला है। तो और बाकी बात करें कैंडल स्टिक्स की as well as support and assistance की, तो सेम लेवल के पास से जब भी जस्ट डायल गिरा है, इतिहास गवाह है, तीन सौ सत्तर, तीन सौ अड़सठ तक के टारगेट बहुत आराम से दिए हैं, बहुत आराम से, कई बार, कई बार मतलब बार बार दिए हैं। तो तीन सौ छियासठ, तीन सौ अड़सठ तक के टारगेट बड़े आराम से मैं मान के चल रहा हूँ कि जस्ट डायल में देखने के लिए मिलेंगे। सेम फ्रेम्स अगर आप, अ, बड़े रिव्यू करें एज वेल एज छोटे रिव्यू करें, सेम कंडीशंस आपको देखने के लिए मिल रही हैं। टू हंड्रेड एम के नीचे हैं, एज वेल एज एक्सट्रीम अपना जो प्रीवियस का सपोर्ट है इसको खो चुके हैं। नाइन ट्वेंटी वन का फ्रेश क्रॉस ओवर, मतलब ऑन द वे है और बड़ा अच्छा कैंडलस्टिक पैटर्न आपको देखने के लिए मिला है बुल मूव के बाद, बुल, बुल्स को पूरी तरह रिजेक्ट करता हुआ। तो तीन सौ तिहत्तर के नीचे बैंग बैंग करने के लिए रेडी है जस्ट डायल और बड़े हिट लगाएगा। तीन सौ अड़सठ, तीन सौ छियासठ तक के टारगेट्स वेट करते हुए दिखाई दे रहे हैं मुझे जस्ट डायल में। एंड फाइनल स्टॉक राइट्स, चलिए डाल देते हैं गेम चेंजिंग लिस्ट में। हालाँकि कल बियरिश एक्सपेक्ट किया जा रहा है, लेकिन तब भी पोटेंशियल है राइट्स में कि गेम चेंजिंग स्टॉक बना सके। थ्री टू फाइव थ्री के ऊपर two five eight, two sixty के टारगेट एक्सपेक्ट किए जा सकते हैं। स्टॉप लॉस माइनर 249 मैं यूज करके चला हूँ, two fifty two point four zero के आसपास का राइट्स का, लेकिन बहुत बेहतरीन स्थिति में, अच्छी स्थिति में है और धमाकेदार स्थिति में है, इसलिए ये बना है गेम चेंजिंग स्टॉक आज का। कैंडल से शुरुआत की जाए टू हंड्रेड एम के एक्सट्रीम टचडाउन से धमाकेदार एंट्री और धमाकेदार ब्रेकआउट के साथ में बड़ी बड़ी हिट्स लगाई। पोटेंशियल है 260 तक जाने का, क्योंकि कोई रुकावट नहीं है। वॉल्यूम फेवर्स में है, बुल फेवर्स में है, पूरे रॉकेट की तरह ऊपर की तरफ जा रहे हैं। एडीएक्स पे नजर डालिए, ऑन द ट्रेंड जबरदस्त स्थिति में एडीएक्स दिखाई दे रहा है। आरएसआई फ्रेश ब्रेकआउट के साथ अपसाइड जाता हुआ और MACD full to buy signal मतलब प्रोवाइड कराता हुआ आपको दिखाई दे रहा है। फ्रेम्स को थोड़ा सा बड़ा कर लें, क्योंकि फ्रेम्स जितने बड़े होते हैं स्थिति उतनी ज्यादा क्लियर होती है, या फिर ये कहा जा सकता है कि बड़े फ्रेम्स में नॉइज कम हो जाती है और आपको क्लैरिटी ज्यादा देखने के लिए मिलती है। तो सेम अपने धारदार हथियारों के साथ में राइट्स को अगर मैं व्याख्या करूँ, बड़ी अच्छी स्थिति में टू आवर्स के फ्रेम में 253 के ऊपर अगर राइट्स रुका रहा, बना रहा, टिका रहा, दो सौ अट्ठावन तक के नॉर्मल टारगेट्स लगाएगा और बड़े टारगेट्स लगाएगा तो एक्सट्रीम सपोर्ट के पास शिफ्ट होगा और एक्सट्रीम सपोर्ट के पास शिफ्ट होने के लिए दो सौ बासठ तक के टारगेट्स देखे जा सकते हैं। Volume on the moving average surge हुआ है जबरदस्त तरीके से, बहुत बेहतरीन वॉल्यूम डेवलप हुआ है। MACD full to buy signal, RSI full to buy signal and ADX full to buy signal, मतलब सब कुछ ऑन द On the cards, on the tables, मतलब सब कुछ तैयार है, बड़ी अच्छी हिट्स हो सकती है। फिफ्टी डब्ल्यू एम के एक्सट्रीमली सपोर्ट के ऊपर भी जा चुके हैं, फ्रेश क्रॉसओवर के साथ में ट्रेड कर रहे हैं, तो राइट्स होगा गेम चेंजिंग स्टॉक, बेहतरीन स्टॉक। तो ये थे हमारे पांच स्टॉक जबरदस्त जो हिट्स लगाने के लिए तैयार हैं। मार्केट के सेंटीमेंट्स के साथ में ट्रेड करेंगे, सीखते रहेंगे, आगे बढ़ते रहेंगे। एंड मार्केट ने अगर मूवमेंट चेंज किया, गेम चेंजर्स तो आपको पता ही है क्विकली पिक कर लेता है, कोई भी मूवमेंट्स अगर मार्केट चेंज करता है तो उसी के साथ में बड़ी बड़ी ट्रेड्स लगाएंगे। एंड गेम चेंजर्स प्रीमियम का हिस्सा जरूर बनिए दोस्तों, और बहुत आसान है, कुछ ज्यादा नहीं करना है आपको। अपस्टॉक्स प्रोवाइड करा रहा है आपको फ्री Trading ACCOUNT 21 जुलाई तक, अभी भी दो दिन है आपके पास। फ्री Trading में डीमेट एंड Trading ACCOUNT, 30 दिन के लिए ट्रेडिंग फ्री, और उसके साथ मनी कंट्रोल का प्रो सब्सक्रिप्शन जो कि कीमत दो हजार रुपए आपको एकदम फ्री मिलेगा। एंड आप ज्वाइन कर सकते हैं मेरा गेम चेंजर्स प्रीमियम जबरदस्त चैनल, जहां आप सीख सकते हैं स्टॉक मार्केट के बारे में, टेक्निकल एनालिसिस के बारे में, एज वेल एज फंडामेंटल्स के ऊपर भी फोकस करना हम शुरू कर दिए हैं। और सीखेंगे नहीं तो आगे नहीं बढ़ेंगे, और सीखना बंद तो जीतना बंद। तो अगर सीखना है गेम चेंजर्स के साथ आ जाइए, प्रीमियम के साथ आ जाइए और जबरदस्त तरीके से मार्केट में सीखिए, आगे बढ़िए, कंसिस्टेंट रहिए। यही हमारा नारा है, कंसिस्टेंट हमको रहना है। तो फ्री Trading ACCOUNT Upstox के साथ में, मतलब सब कुछ फ्री फ्री फ्री, मतलब इतना ज्यादा फ्री कहाँ मिलता है आजकल। फ्री तो मतलब फ्री वाली चीजें आजकल ज्यादा वर्थी नहीं होती हैं, लेकिन गेम चेंजर्स उनमें से एक है जो कि आपको प्रोवाइड करा रहा है। पंद्रह छियासठ चौवन मेरा रेफरल कोड यूज कीजिए अपस्टॉक्स में जाके। अगर आप डायरेक्टली अकाउंट ओपन करना चाहते हैं ओपन कर सकते हैं मेरे साथ, अदरवाइज कमेंट सेक्शन में डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन में मेरा अपस्टॉक्स का लिंक है, वहां से जाके तुरंत ओपन कर सकते हैं और अपस्टॉक्स के साथ में शुरुआत कर सकते हैं अपने गेम चेंजर्स के साथ में। Thank you so much for watching. I wish की वीडियो पसंद आई आप लोगों को, आप शेयर करेंगे अपने दोस्तों के साथ में और गेम चेंजर्स को तेजी से ग्रो करने में मदद करेंगे, मदद कीजिए। और पचास हजार सब्सक्राइबर तक यूट्यूबर यूट्यूब पे मुझे पहुंचने में आप लोगों की हेल्प चाहिए। Thank you so much for watching. I wish कि आप लोग सदैव हमेशा ऑलवेज कनेक्ट रहेंगे मेरे साथ एंड अपने दिन बेहतरीन बनाते रहेंगे, सीखते रहेंगे और स्टॉक मार्केट में टिके रहेंगे। Thank you so much for watching. Like कीजिए, कोई भी कंफ्यूजन है कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों को कराइए। Thank you so much for watching and I wish कि आपका ट्यूसडे बेहतरीन जाए।